Hello students, welcome all of you. आप सभी का मेरे YouTube channel Anand's nursing file पर स्वागत है। तो आज हम वीडियो में Fever और Pyrexia के बारे में देखेंगे, जिसके अंदर जिसके अंदर हम Definition, Causes, clinical manifestation of Fever और Pyrexia के वहाँ देखने वाले हैं। तो यह vital signs unit का एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है जो अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। जीएनएम और बीएससी नर्सिंग एग्जाम कभी-कभी शॉर्ट नोट में भी इस टॉपिक को पूछ लिया जाता है। तो आप यहाँ पर वीडियो से अपना जो क्वेश्चन है उसको प्रिपेयर कर सकते हो। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और यदि आप हमारे youtube channel पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को Subscribe कीजिए। तो आइए देखते हैं यहाँ पर Fever और Pyrexia के बारे में। तो जैसे कि भैया मैंने बताया था vital signs unit का एक टॉपिक है, तो आप अपना प्रिपरेशन कर सकते हो। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फॉर एग्जामिनेशन पर्पस। देखते हैं सबसे पहले इसका Definition, Fever और Pyrexia जिसको हम हिंदी में बुखार कहते हैं, इसका Definition देखते हैं। Fever और Pyrexia is defined as a rise in the body temperature about 37.2 degree Celsius. Fever और Pyrexia मीन्स वो कंडीशन जिसमें हमारे शरीर का तापमान 37.2 डिग्री सेल्सियस से अधिक हो जाता है, ऊपर चले जाता है, उसको कहते हैं हम Fever. नेक्स्ट देखते हैं Causes, इस किस कंडीशन से हमें बुखार आता है, क्या क्या इसके कारण हो सकते हैं, वो हम सब, सब देखेंगे यहाँ पर Causes के अंदर। Causes में देखते हैं Causes of Fever is infections, disease of nervous system, certain malignant neoplasm, blood disease such as leukemia, embolism and thrombosis, heat stroke from exposure to hot environment, dehydration, surgical trauma, crushing injuries, skin abnormalities that interfere, interfere with heat loss, allergic reaction to foreign protein and pyrogens, etc. तो ये सभी थे Causes of Fever, means इन सभी के कारण हमें बुखार आ सकता है। जैसे हमारे शरीर में कोई भी इन्फेक्शन हुआ तो ये बुखार का कारण हो सकता है, या कोई भी नर्वस सिस्टम का डिजीज़ भी बुखार का कारण हो सकता है, कोई भी ट्यूम मैलिग्नेंट नियोप्लाज्म कैंसर होना, किसी भी प्रकार का ब्लड डिसऑर्डर, ब्लड डिजीज जैसे ल्यूकीमिया, एम्बोलिज्म, थ्रोम्बोसिस, ये भी बुखार का कारण हो सकता है। हीट स्ट्रोक, बहुत अधिक एनवायरनमेंट का temperature बहुत अधिक होना भी एक बुखार का मीन्स हीट स्ट्रोक का कारण हो सकता है। जो नेक्स्ट डिहाइड्रेशन मीन्स शरीर में एक तरह से वाटर की कमी, पानी की कमी, सर्जिकल ट्रॉमा या कोई भी क्रशिंग इंजरी, कोई भी सर्जरी होना या कोई भी एक्सीडेंट टाइप इंजरी होना भी बुखार के कारण हो सकता है। स्किन एबनॉर्मलिटीज जो हमारे जो हीट लॉस को हीट लॉस रेगुलेशन को इंटरफेयर करती है। कोई भी स्किन कंडीशंस या स्किन डिजीज़, कोई किसी प्रकार का एलर्जिक रिएक्शन और पायरोजेंस मीन्स एक तरह से Fever कॉजिंग एजेंट। तो ये सारे होते हैं हमारे बुखार को करने वाले कारक। मीन्स इन सभी के कारण हमें बुखार या Fever या Pyrexia आ सकता है। नेक्स्ट देखते हैं क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन। क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन जैसा आप सभी जानते हो, इसको हम साइन एंड सिम्टम्स के बारे में बोलते हैं। मीन्स क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन या बीमारी के लक्षण या साइन एंड सिम्टम्स, तो ये सभी सेम है। यहाँ पर हम साइन एंड सिम्टम भी लिख सकते हैं। मीन्स बुखार के अंदर हमारे शरीर में क्या क्या चेंज आएंगे, तो इसमें देखते हैं। In fever all the system of the body are affected. Fever के अंदर हमारे शरीर के सभी सिस्टम लगभग प्रभावित प्रभावित होते हैं। It may vary with the nature of the disease. और यह Fever की कंडीशन हमारा जो सिस्टम पे प्रभाव डालेगी वो बीमारी के अंदर जो भी चेंजेज आएंगे वो इस पर डिपेंड करेगा कि बीमारी किस की सीवियरिटी क्या है। <clears throat> तो देखते हैं इसमें सबसे पहले रेस्पिरेटरी सिस्टम। रेस्पिरेटरी सिस्टम में शैलो एंड रैपिड ब्रीथिंग होगी। मीन्स जो पर्सन जिसकी बुखार आ रहा है, Fever आ रहा है, उसको वो तेज़ी तेज़ी से सांस लेगा और एक तरह से जो ब्रीदिंग होगा शैलो होगा, हल्का होगा। Next circulatory system. Circulatory system में increase pulse rate and palpitation. Pulse rate बहुत अधिक तेज़ी से चलना, इंक्रीज होना पल्स का। एलिमेंट्री सिस्टम, आहार नाल में मुँह सूखना, dry mouth, loss of appetite, भूख भूख न लगना, इंडाइजेशन, अपच, नोजिया, जी मचलाना, वॉमिटिंग, उल्टी आना, कॉन्स्टिपेशन, कब्जी होना और डायरिया, दस्त लगना, ये सारे आहार नाल से रिलेटेड सिम्टम्स होंगे। नेक्स्ट यूरिनरी सिस्टम, उत्सर्जन तंत्र से रिलेटेड देखते हैं। इसमें diminished urinary output means urine कम आना, बर्निंग मिक्चुरेशन मीन्स यूरिनेशन के समय जलन होना, micturition means passing passing out of urine या एक्सपेल यूरिन मीन्स यूरिन मूत्र का त्यागना, जिसको हम मिक्चुरेशन के नाम से जानते हैं। तो पेशाब करते समय पेशाब में जलन होना। नर्वस सिस्टम से रिलेटेड देखते हैं, headache, restlessness, irritability, insomnia, convulsion, delirium. तो ये नर्वस सिस्टम से रिलेटेड चेंजेस आएंगे जिसमें पेशेंट को सिर दर्द होगा, अधिक थकावट महसूस होगी, रेस्टलेसनेस होगा, चिड़चिड़ा होगा, नींद नहीं आएगी, कन्वल्जन कन्वल्स कन्वल्सन आएंगे में चक्कर आना और डिलेरियम एक तरह से डिसोरिएंटेड होना, कंफ्यूज होना, मेंटल चेंजेस आना, ये सारा नर्वस सिस्टम से रिलेटेड होगा। नेक्स्ट मस्कुलोस्केलेटल, मसल और स्केलेटल में देखते हैं यहाँ पर malaise, fatigue, body pain, joint pain. यहाँ पर ये स्पेलिंग मिस्टेक है, इसको जॉइंट पेन करना है। तो ये इस पेशेंट को अधिक थकावट होगी, हड्डियों में दर्द, इस तरह से जॉइंट में पेन, बॉडी पेन, ये सारा मस्कुलो स्केलेटल सिस्टम से रिलेटेड आएगा। नेक्स्ट देखते हैं इंटेगुमेंट्री, मीन्स स्किन से रिलेटेड में हैवी स्वेटिंग, बहुत अधिक पसीना आना, शिवरिंग एंड और राइगर मीन्स पेशेंट को कपकपी के साथ बुखार आना। तो ये सारा इंटेगुमेंट्री सिस्टम से रिलेटेड होगा। तो ये थे different systematic changes, means fever के अंदर डिफरेंट सिस्टम में क्या क्या साइन एंड सिम्टम्स अपीयर होते हैं, क्या क्या लक्षण दिखाई देते हैं। तो जिसमें हमने देखा respiratory, circulatory, alimentary, urinary, nervous, musculoskeletal और इंटेगुमेंट्री सिस्टम में होने वाले चेंजेस। तो ये थे क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन ऑफ फीवर। तो ये था आज का हमारा टॉपिक जिसमें हमने फीवर का डेफिनेशन, कॉजेज और फीवर के clinical manifestation, sign and symptoms के बारे में यहाँ पर देखा। तो फ्रेंड्स ये था आज का हमारा वीडियो। आई होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा and share this video with your friends and subscribe my youtube channel Anand's nursing file preparation for the nursing competition examination. जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है मेरा यूट्यूब चैनल, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। Thank you.